दोस्तों, इस भागदौड़ भरी ज़िंदगी के साथ साथ एयर पॉल्यूशन का प्रॉब्लम किसी से छुपा हुआ नहीं है। आजकल की मॉडर्न लाइफ के साथ साथ अर्बन एरिया, मेट्रो सिटीज और छोटे छोटे कस्बों में भी एयर पॉल्यूशन का प्रॉब्लम क्रिएट होकर एक खतरनाक स्तर तक पहुँच चुका है। और यही मेन कारण है कि इंडिया में प्रत्येक तीन चार इंसानों के अंदर ब्रीथिंग और लंग्स का प्रॉब्लम है, जिसमें मेनली अस्थमा, ब्रोंकाइटिस और सीओपीडी हो सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं एक खास होम रेमेडी के बारे में, जिसको आप घर में बनाकर यूज कर सकते हैं। हम बात करने वाले हैं एक टी के बारे में, जो ना केवल आपके फेफड़ों को डिटॉक्सिफाई करेगी, साथ ही यह फेफड़ों के स्ट्रेंथ, कैपेसिटी और पॉल्यूशन से जमा पार्टिकल्स को भी क्लियर करेगी और आपके लंग्स रहेंगे हेल्दी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है लोकेश शर्मा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Bhardwaj Chemistry. दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं, अगर आप हेल्थ और फिटनेस से रिलेटेड वीडियोस के टॉपिक्स में इंटरेस्टेड हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे इस तरीके के नुस्खे, टिप्स और ट्रिक्स आपको आगे भी मिलती रहेंगी। इसी के साथ साथ यदि ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए मेन टॉपिक पर और बात करते हैं अपने लंग्स को पावरफुल बनाने की। दोस्तों, यदि आप स्मोकिंग करते हैं या किसी इंडस्ट्री के आसपास रहते हैं जहां स्मोक ज़्यादा रिलीज होता है या एयर पॉल्यूशन की समस्या बनी रहती है, तो इससे हमारे फेफड़ों की नलियों में बलगम जमा होने लगता है और इसका थिकनेस टाइम बढ़ने के साथ साथ इंक्रीज होता रहता है और सांस के रास्ते में रुकावट होना शुरू हो जाती है। इससे हमें सांस लेने में प्रॉब्लम क्रिएट होती है और सांस से संबंधित बीमारियां होने लगती है। तो आज हम जिस होम रेमेडी का यूज करने वाले हैं या उसके बारे में बताने वाले हैं, वो इसी बलगम के जमने के प्रोसेस को कम करेगी और यदि पहले से बलगम जमा हुआ है तो उसे क्लियर करने का काम करेगी। साथ ही यह एयर कैपेसिटी को भी इंक्रीज करती है। दोस्तों, इस टी को बनाने के लिए हमें चाहिए पांच चीज़ें। पहली है कसा हुआ अदरक, दूसरी चीज़ है लेमन मीन्स नींबू, तीसरी चीज़ हमें चाहिए मुलेठी, चौथी चीज़ बड़ी इलायची और पांचवी चीज़ हमें चाहिए हनी या कह सकते हैं शहद। ये पांच बेसिक चीज़ें हैं जो इजीली हर घर में अवेलेबल होती हैं। यहाँ अदरक एंटी इन्फ्लामेटरी का काम करती है, जो लंग्स के अंदर से कफ और कंजेशन को रिमूव करता है।
दूसरी चीज, मुलेठी के अंदर एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं, जो लंग्स में जमे बलगम को पतला करके बाहर निकालने का काम करती हैं। तीसरी चीज है लेमन, जिसमें विटामिन सी पाया जाता है, जो हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। चौथी चीज है बड़ी इलायची, जिसका काम गले में इरिटेशन को कम करना है, साथ ही खांसी व बलगम को क्लियर करने का काम भी करती है। लास्ट में जो हम यूज करते हैं शहद, जिसका काम हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को डिटॉक्स करना है, साथ ही गाढ़े व जमे हुए बलगम को बाहर करना है और इन्फेक्शन को भी दूर करने का काम करता है। दोस्तों, अब जब आप इन सब का फंक्शन जान चुके हैं तो अब टी किस तरीके से बनाई जाती है ये भी जान लेते हैं और इसको आपको डेफिनेटली यूज करना है, जिससे आपके लंग्स हेल्दी बने रहें। इस टी को बनाने के लिए आपको चाहिए डेढ़ कप पानी, एक चम्मच आपको चाहिए कसा हुआ अदरक, करीब एक पीस आपको चाहिए मुलेठी का, जो तकरीबन एक इंच के आसपास होना चाहिए, एक चाहिए बड़ी इलायची, एक चम्मच नींबू का रस और आपको चाहिए एक चम्मच शहद। दोस्तों, अब आप साफ बर्तन में डेढ़ कप पानी लीजिए, उसे उबलने तक गर्म करिएगा। अब उसमें अदरक, एक बड़ी इलायची और एक इंच मुलेठी के टुकड़े को क्रैश करके डाल दीजिए और उसे उबलने दीजिए। इस लिक्विड को जब तक हीट करिए तब तक इसका टी एक कप नहीं हो। अब इसको उतार कर छान लीजिए और गरम-गरम में ही एक चम्मच नींबू का रस और एक चम्मच शहद को ऐड करिए। इस टी को आपको गरम-गरम ही यूज करना है। ऐसा आप दिन में दो बार कर सकते हैं। इस टी या लिक्विड से आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम को बहुत अधिक फायदा होगा और आपके लंग्स डिटॉक्स होना शुरू होंगे। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इसमें बताया गया चाय का नुस्खा आप ज़रूर ट्राई करेंगे और अपने लंग्स को और भी अधिक हेल्दी बनाएंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे एक लाइक ज़रूर करिए। चैनल पर यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। दोस्तों, आशा है आप आगे भी हमारे सफ़र में इस तरीके से ही बने रहेंगे। तो चलिए अब विदा लेते हैं इस वादे के साथ कि फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। हंसते रहिए, हंसाते रहिए और सीखते रहिए कुछ नई बातें, ताकि आप हमेशा हेल्दी रह सकें। Thanks for watching.